Sony Meals में आपका स्वागत है। आज हमारे किचन में बनने जा रहा है बैगन कलौंजी। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। कलौंजी बनाने के लिए मैंने पतले साइज़ के बैगन लिए हैं और इस तरीक़ा से इसे एक कट लगा देंगे सीधे में और फिर दूसरे साइड से पूरे में सीधा में कट लगाएँगे और इसका ऊपर का जो ताज है बैगन का, उसे उसी तरह से रहने देंगे और ताज के जस्ट नीचे से कट लगाना है और ये बैगन चार भाग में हो जाएगा। उसका डंठल भी थोड़ा सा कट करना है। चार भाग हो जाएगा पर जॉइंट एक ही रहेगा बैगन। सारे को इस तरह से कट कर लिए हैं। अब कलौंजी के लिए मसाले तैयार करेंगे। एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच जीरा, थोड़ा सा काली मिर्च, तीखी लाल मिर्च, थोड़ा सा नमक डालना है और इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि मसाले जो है अच्छे से मिल जाए। अब मिलाने के बाद इसमें एक चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे और उसे मिला लेंगे। अच्छे से मिलाना है ताकि पूरे मसाला में अच्छे से जो तेल है मिल जाए। यदि ज़रूरत पड़े कम लगे तो उसमें हल्का सा और तेल डाल दें। मसाले तैयार हो चुका है तो अब बैगन में इसे, बैगन के बीचों बीच में अंदर में इस मसाले को लगाना है और बैगन को जो चार भाग में है बैगन उसे बीच में पूरा अच्छे से लगा देना है। देखिए अच्छे से लगा दिए हैं, सारे में इसी तरह से लगाना है। मसाले तैयार करते हैं। मसाले में एक चम्मच सरसों, एक चम्मच पोस्तो, एक इंच आदि लहसुन के छः सात कली और थोड़ा सा पानी डाल के इसका पेस्ट बना लेंगे। कढ़ाई गर्म होने पर उसमें तेल डालेंगे। तेल अच्छे से जब गर्म हो जाए तब उसमें Baingan ki Kalaunji डाल देंगे और जितना इसमें आ पाए कढ़ाई में उतना डालना है और इसे उलट पुलट कर लेंगे बीच बीच में। और फ्लेम को मीडियम करना है और मीडियम पर Baingan ki Kalaunji को फ्राई कर लेंगे। ज़रूरत पड़ने पर लो करेंगे। इसे उलट पुलट करके और बैगन को फ्राई कर लेंगे। कभी-कभी क्या होता है कि लगता है कि आंच बहुत अधिक हो गया है तो उस जगह में फ्लेम को थोड़ा सा लो कर दें। अब इसे उलट पुलट करके और फ्राई कर लेना है। बैगन को उलट पुलट करते रहना है बीच बीच में। और बैगन अब करीब फ्राई हो चुका है तो अब इसे निकाल लेंगे तिरछा करके छनौटा से इस तरह से, ताकि जो एक्स्ट्रा तेल होगा वह निकल जाएगा। तो इसी तरह से इसे निकाल लेना है और कढ़ाई में तिरछा करके ही निकालना है और जो बचा हुआ कलौंजी है उसे डाल देंगे।
और उसको भी इसी तरह से फ्राई कर लेना है। इस तरह से मैं कलौंजी बनाती हूँ तो मेरा बेटा बहुत ही पसंद से खाता है। तो अब इसे निकाल लेते हैं, तैयार हो चुका है। छौंक लगाने के लिए सबसे पहले तेज़पत्ता, जीरा, सरसों और सूखी लाल मिर्च डालकर और ढक देंगे। इस जगह फ्लेम को लो किए थे। ढकने के बाद देखिए सरसों के जो दाने होते हैं बहुत ज़ोरों से चटकते हैं, फिर से हाथों पर पड़ सकते हैं, जल सकते हैं, इसलिए ढकना बेहद ज़रूरी है। और बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे, जो बड़ा साइज़ का एक प्याज है। हल्का सा प्याज भूनने के बाद अब इसमें थोड़ा सा हल्दी, धनिया आधा चम्मच, जीरा आधा चम्मच, काली मिर्च थोड़ा सा, तीखी लाल मिर्च आधा चम्मच और जो बना के पेस्ट रखे थे मिक्सी जार में वे डाल देंगे। थोड़ा सा पानी जो मिक्सी जार में लगा हुआ रहता है उसे डाल देंगे। डालकर थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च डालकर और उसे चला लेंगे और फ्लेम को मीडियम टू लो करके मसाले को भून लेना है। मसाले को खुले में भूनना है। अब टमाटर डाल देंगे थोड़ा सा मसाला भूनने के बाद और इसे चला लेंगे। नमक मसाले इतना ही नमक डालना है क्योंकि बैगन जब मसाले में भर रहे थे तब उसमें हल्का सा नमक डाला हुआ है, इसलिए उतना ही डालकर और इसे ढक देंगे। इसे एक से दो बार मसाले को सिर्फ ढकना है और ढकते वक्त ध्यान रखना है कि फ्लेम को लो रखेंगे और उसके बाद इसे खुले में मसाले को भून लेना है मीडियम टू लो करके। इस जगह मैंने दो चम्मच सरसों तेल डाले हैं, जो मसाले को साइड में करके उसके बाद सरसों तेल डालकर और फिर उसे जब तेल अच्छे से गर्म हो गया तब मसाले में मिला दिए हैं। तेल डालते वक्त कैमरा ऑन करना भूल गई थी। अब मसाले जो है अच्छे से भुंजा चुका है तो अब इसमें पानी डाल देंगे और उसे पानी डालने के बाद उसे चला लेंगे। पानी डालने के बाद फ्लेम को हाई कर लेंगे और उसे ढक देंगे। अब जो है उबाल आ चुका है तो अब इसे हटा देंगे ढक्कन और फिर इसे चला लेंगे। अब जो है कलौंजी को एक एक करके सारे को डाल देना है। थोड़ा सा चलाने के बाद इसे ढक देंगे, फ्लेम को मीडियम रखेंगे। एक बार इस तरह से चटपटा सा कलौंजी बनाएँ, खाएँ और बताएँ कि आपको कैसा लगा। यकीन मानिए बहुत ही अच्छा लगेगा। और बीच में इसे एक से दो बार आप चेक कर लें। और ग्रेवी बहुत अच्छा बना हुआ है। अब इसे बैगन को चेक कर लेंगे, जो बैगन अच्छे से पका हुआ है। Baingan ki Kalaunji में गरम मसाला का ज़रूरत नहीं है। अब धनिया पत्ता डालकर गैस को इस जगह ऑफ कर देंगे।
अब ठंडा होने के बाद का आपको दिखा रहे हैं। बहुत ही अच्छा बना है, बहुत ही चटपटा। एक बार ज़रूर बनाएँ मेरे तरीक़ा से बैंगन कलौंजी। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।